जय श्री राम। Sona Ki Rasoi से हाजिर है आप सबके लिए बिल्कुल देसी और चाइनीज़ दोनों ही का मिक्सअप, बहुत ही टेस्टी ये पास्ता की recipe. बहुत ही यम्मी लगता है। आप देख सकते हैं कि देखने में भी कितना यम्मी लग रहा है। तो खाने में तो बहुत ही मज़ा आ रहा होगा, मुंह में पानी आ गया ना आप सबके। तो चलिए बिल्कुल भी देर नहीं करेंगे, फटाफट से मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिए और चलते हैं recipe की तरफ। सबसे पहले हम तैयार करेंगे अपना सॉस। तो सॉस के लिए सबसे पहले हमें ले लेना है सोया सॉस। तो दो चम्मच हमने ले लिया सोया सॉस। इसके साथ हमने ले लिया हाफ टी स्पून विनेगर और साथ में हमने इसमें डाल दिया chilli sauce. Green chilli sauce आता है ना, वो भी दो चम्मच हमने इसमें ऐड कर दिए। इसके साथ ही हमने डाल दिया रेड चिली सॉस, ये भी बहुत ज़रूरी है। तो रेड चिली सॉस भी हमने दो चम्मच डाल दिए। और इसी के बाद हम डाल देंगे इसमें एक चम्मच जीरा पाउडर, साथ ही साथ हम डाल देंगे कुटी हुई काली मिर्च एक चौथाई चम्मच। साथ में हम इसमें नमक भी स्वाद अनुसार डाल देंगे। और टोमेटो सॉस तो हम डालना ही भूल गए, तो अब डाल देते हैं ये टोमेटो केचप। तो ये भी हम दो चम्मच के करीब डाल देंगे। हमने ऐसे ही डाल दिया, बट हम इसमें दो चम्मच के करीब टोमेटो केचप भी डाल देंगे। थोड़ा सा डालेंगे पानी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से आप जब पहले ही सॉस बना के तैयार कर लेंगे ना साइड, तो आपको पास्ता बनाना बहुत ही ईजी हो जाएगा। एक एक करके आपको सारी चीज़ें बार बार डालनी नहीं पड़ेंगी, आप एक बार में ही सारी चीज़ें ऐड कर लेंगे। तो चलिए सॉस तैयार। और अब हमने रख ली है कढ़ाई, इसमें हमने डाल दिया रिफाइंड और साथ ही साथ हम इसमें डाल देंगे तीन बड़ी प्याज हमने कट करी है लच्छे वाली, जैसी नॉर्मल सब्जी के लिए कट करते हैं ना, बिल्कुल वैसी ही। तो वो भी हम जब तेल थोड़ा गर्म हो जाए तो उसे ऐड कर देंगे। और थोड़ा सा जब प्याज हमारी ना हल्की सी कलर अपना देने लगे तब तक हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अच्छे से चलाते हुए हमें इसे फ्राई कर लेना। देखिए अपना कलर ये चेंज हो गया है इसका प्याज का। तो बिल्कुल इतने तक ही हमें इसे करना है। और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे दो कटी हुई मिर्च, हरी मिर्ची बड़ी बड़ी हमें लंबी लंबी कट करनी है। और ये सात से आठ लहसुन ना हमें अच्छे से, चाहे आप ग्रेट करके डाल दो चाहे आप थोड़ा सा कूट के डाल दो, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। कूट के डालने पे ना इसका फ्लेवर बहुत ही टेस्टी आता है। तो एक से दो मिनट के लिए हम इसको लहसुन को भी साथ में अच्छे से सौटे कर लेंगे, जिससे इसका जो कच्चापन है ना वो बिल्कुल भी इसमें रह ना जाए। तो बस लहसुन भी हमारा अच्छे से हो गया है। और अब हम डाल देंगे तीन से चार बड़े टमाटर की भर भर के प्यूरी। ये तीन से चार हमने बड़े टमाटर लिए थे, इसकी प्यूरी हमने बना ली है। छोटे हो तो आप एक दो और बढ़ा लें।
टमाटर से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आ जाएगा और टमाटर को भी हम तब तक भूनेंगे ना जब तक बढ़िया सा ऑयल रिलीज ना हो जाए, तब तक हम टमाटर को अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए हमारा टमाटर भी भूनते भूनते अब बिल्कुल ऑयल रिलीज कर चुका है और अब इस स्टेज पे हम डाल देंगे अपने जो सॉसेज हमने मिक्स किए थे वो। तो आपको ना अलग से नमक डालने की ज़रूरत, ना और कोई सॉस। एक साथ तैयार कीजिए और फटाफट से पास्ता बना के घर में सभी को खिलाइए। तो बस इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे कुछ सेकेंड के लिए फटाफट चलाते हुए। और अब हम इसमें डाल देंगे जो सॉस का था ना, उसी का हम थोड़ा सा पानी इसमें डाल देंगे। उसको ही अच्छे से ना खंगाल के हम उसका पानी इसमें ऐड कर देंगे। और एक्स्ट्रा हमें पानी की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। तो बस इसे भी हम एक से दो मिनट पका लेंगे और इसके बाद हम डाल देंगे हरी हरी धनिया। इंडियन खाने में धनिया ना पड़े तो मज़ा ही नहीं आता है। तो धनिया तो हमारे देश की बहुत ही खाने का ना एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट हिस्सा है। तो धनिया हमने डाल दी, मिक्स कर दिया और ये रहा हमारा पास्ता। पास्ता हमने लिया था दो कप। इसकी बॉयल की recipe मैंने आपके साथ शेयर नहीं की है क्योंकि सभी बॉयल कर लेते हैं, तो मैंने इसकी recipe शेयर नहीं की। इसे मैंने बॉयल कर लिया था, पानी डाल के थोड़ा सा मैंने एक चम्मच नमक नमक और थोड़ा सा ऑयल डाल के इसे हमने बॉयल कर लिया था। तो ये हमारा दो कप पास्ता। अब इसमें हम पास्ते को भी ऐड कर देंगे। ये देखिए, और अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब आप सोच रहे होंगे इसके बाद क्या करना है, बस कुछ नहीं करना है, अब बस फटाफट चम्मच से उठाना है और खाना है। लेकिन रुक जाइए, अभी एक और लास्ट इंग्रेडिएंट है जो इसमें पड़ेगा। अब लास्ट में बस इसको जब उतारने से पहले ना इसमें हम डाल देंगे एक मैगी मसाला। मैगी मसाले से ये ना इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा और ये इंडियन टच भी हो जाएगा और चाइनीज टच भी, तो बहुत ही अच्छा लगेगा। आपको जब मन करे आप फटाफट से बनाइए, बिल्कुल भी झंझट नहीं लगेगा इस तरीके से जब आप पास्ता बनाएंगे तो। अब हमारा पास्ता बिल्कुल तैयार है और ये फिर हमने हरी धनिया से सजा दिया। हरी धनिया तो हम जितना भी यूज़ करें ना हमें कम ही लगती है, बहुत अच्छी लगती है हमें, हर चीज़ में हरी धनिया यूज़ करो। और ये हमारा झटपट बन के पास्ता तैयार। ये देखिए मैंने फिर से इसमें हरी धनिया सजा दी। अच्छा लग रहा है ना, देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है और खाने में तो बहुत ही यम्मी है। तो कैसा लगा ये आप सभी को मेरे साथ comment box में ज़रूर शेयर करिएगा, मुझे ज़रूर बताइएगा ताकि मुझे भी तो पता चले कि आप सभी को ये पसंद आया कि नहीं। वैसे I hope आप सबको ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो फटाफट से लाइक कर दें और मेरे चैनल को प्लीज़ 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 ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब तो ज़रूर करें। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी नई नई recipe के साथ मिलते रहेंगे, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और सोना के किचन में आते रहिए। Thank you.